ये बिल जो इंट्रिड्यूस हुआ हो रहा है ये अध्यक्ष मौदे बहुत सोची समझी राजनीत के तैत हो रहा है और मैंने अध्यक्ष मौदे सुना इस लोबी में के कुछ अधिकार आपके भी छीने जा रहे हैं उसके लिए हम लोगों को लड़ना पड़ेगा आपके लि अध्यक्ष मौदे बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ आपका मैं मानियस सदस एनके प्रमाचंदर जी ने जो कहा और मानियस सदस जो कहा मैं उससे अपनी बात को जोड़ता हूँ यह बिल जो इंट्रिडियूस हूँ हो रहा है यह अध्यक्ष मौदे बहुत सोची समझी राजनीत के तहत हो रहा है अध्यक्ष मौदे जब लोकतांतिक तरीके से चुने जाने की पहले से प्रतिक्रिया है तो उसको नॉमिडेट क्यों किया जा रहा है वहीं जहां अन्य धार्मिक जो मसले हैं बॉडीज हैं उनमें कोई गहर ब्रादरी का नहीं आता है मालिजे वक्वोर्ड में गहर्स मौस्लिम को शामिल करने का ओचित क्या बनता है और अध्यक्ष मौदे इतिहास के पन्नों को गर हम पलटें अगर आप जिलादिकारी को सब तागत दे देंगे उन इतिहास के पन्नों को मैं नहीं पलटना चाहता हूँ कि एक जगे पर एक जिलादिकारी मौदे ने क्या किया था उसकी वज़े से आज और आने वाली पीड़ी तक को भी समना करना पड़ा अध्यक्ष मौदे में मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ और अध्यक्ष मौदे सचाई ये है अध्यक्ष मौदे सचाई ये है कि भाजपा अपने हताश निराश चंद कटर समर्सुगों के तुस्ट्री करन के लिए ये बिल लाने का काम कर रही है अध्यक्ष मौदे आज तो हमारे आपके अधिकार कट रहे हैं मैं याद कि दिया अद्धिक्ष मौदे मैंने आप से कहा था कि आप लोग तंद के न्याइधीस हैं और मैंने अद्धिक्ष मौदे सुना इस लौबी में कि कुछ अधिकार आपके भी छीने जाने हैं उसके लिए हम लोगों को लड़ना पड़ेगा आपके लिए कोई अधिक्ष के अधिकार अखिलेजी सिर्फ बिपक्स के नहीं है फूरे सदन के हैं इस तरह के गोल मौल बात आप नहीं कर सकते हो आप नहीं अधिक्ष के अधिकार के संड़ाइधस सकतATA एक विट एक विट एक विट एक विट प्लीज ये इसलिए लाए जारा देश मौदे पिहारे हैं अदेश मौदे अभी अभी हारे हैं और दरसल ये चाहते हैं नो रिकोट बनी जारा है आपका खुछ भी रिकोट बनी जारा है नाम बलाई से बेठिए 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 मान्य सदश्यगन मान्य सदश्यगन प्लीज मैं आपसे आगरह करता हूँ आप वरिष्ट हैं और कोई नए भी सदश्य होंगे क्रिपिया हमेशा इस बात का ध्यान रखें आसन पर संसत के आंतिक व्यरस्ता पर कोई टिक्नी नहीं करना चाहिए हैं ये मेरी सदन से अपिक्षा है और मुझे लगता है कि वरिष्ष्ष् अपिक्षाओ को मानेंगे कि कभी सदन पर मिशेष्ष्रूप से आसन पर व्यक्तिकट टिपनिया ना करनी चाहिए